iPhone 13 या 12s इस पर्टिकुलर फोन के बहुत सारे रूमर्स आए पिछले कुछ महीनों में, एंड जैसे जैसे हम लॉन्च डेट की तरफ बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे इनमें से कुछ रूमर्स गलत साबित होते जाएंगे एंड कुछ रूमर्स सही साबित होते जाएंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में आपको बताऊंगा iPhone 13 से रिलेटेड कौन से करंट एंड लेटेस्ट अपडेट्स हैं। इतना ही नहीं, एक फ्री गिव अवे भी करने वाला हूं जो होगा ये Samsung ITFIT का ब्लूटूथ ईयरफोन्स। ऑफकोर्स ये बहुत ही छोटा गिव अवे, लेकिन ये चैनल भी उतना ही छोटा है, तो आगे जाके जैसे जैसे चैनल बढ़ता जाएगा शायद तब मैं आपको ज्यादा बड़ा गिव अवे कर सकूंगा, लेकिन आज के तारीख में तो आपको इसी से काम चलाना पड़ेगा। एंड ये डिवाइस स्पॉन्सर्ड नहीं है, ये एक टोकन ऑफ एप्रिसिएशन है to any of my one viewer. लेकिन एक चीज मैं बता दूं कि ये डिवाइस जीतने के लिए मैंने कोई भी टारगेट सेट नहीं किया है, ना मैंने व्यू का टारगेट सेट किया है, ना मैंने लाइक का टारगेट सेट किया है। That is कहने का मतलब अगर इस पर्टिकुलर वीडियो में एक भी व्यू अगर आएगा तो मैं उस पर्टिकुलर विनर को फिर भी ये वाला डिवाइस गिफ्ट कर दूंगा। लेकिन इस गिव अवे को जीतने के लिए कुछ इंस्ट्रक्शंस है जो आपको follow करने, और वो इंस्ट्रक्शन मैं आपको वीडियो के एंड में बता दूंगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amit, welcome back to ologyntech in Hindi, it's time for technology. तो सबसे पहले बात कर लेते हैं एक सेट ऑफ रूमर्स की जो है फ्रॉम मैक्स वाइनबैक। ये एक बहुत ही पॉपुलर लीकर है एंड इनके हिसाब से iPhone 13 में Always On Display आ सकता है। तो क्या इसका मतलब ये है कि धीरे धीरे एंड्रॉइड की तरफ जा रहा है? That is Android में ये टेक्नोलॉजी सालों पुरानी है, तो क्या अब apple iPhone में भी ये सेम टेक्नोलॉजी डालने की सोच रहा है? अब एप्पल वॉच में ये टेक्नोलॉजी ऑलरेडी आ चुकी है, तो हो सकता है there is a chance कि iPhone 13 में भी ये टेक्नोलॉजी देखने को मिले। नेक्स्ट जो रूमर इनके हिसाब से वो ये है कि Camera में कुछ इंप्रूवमेंट आ सकती है, स्पेशली एस्ट्रो फोटोग्राफी की बात करें तो यूजुअली हम ये करते हैं कि आईफोन Camera हम खोलते हैं एंड हम क्लिक करते हैं, that's it, हम उसमें कुछ भी मॉडिफिकेशन नहीं करते। तो एप्पल इसी को इंप्रूव करना चाहता है। That is astro photography से ये होगा कि सपोज फॉर एग्जांपल स्काई में मैं कोई भी पिक्चर ले रहा हूं तो ऑटोमेटिकली आपका फोन डिसाइड करेगा कि ये जो पिक्चर लिया जा रहा है वो मून एंड स्टार्स का लिया जा रहा है, तो ऑटोमेटिकली वो उसका मोड चेंज कर देगा इस पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी में। नेक्स्ट जो प्रेडिक्शन इन्होंने किया वो ये है कि मैगसेफ का जो मैग्नेट है वो और भी स्ट्रॉन्ग हो सकता है iPhone 13 में। तो फिलहाल ये हो रहा है कि एप्पल वॉलेट हम जब आईफोन के ऊपर लगाते हैं तो कितनी बार वो गिर जाता है, तो ये मैग्नेट और भी स्ट्रॉन्ग होने से आपका एप्पल वॉलेट और भी स्ट्रॉन्गली कनेक्टेड रहेगा आपके आईफोन के साथ। एक और चीज इन्होंने ये कही है कि जितने भी प्रो मॉडल्स है उनमें हो सकता है कि एक फाइनर मैट फिनिश मिलेगा उसके बैक साइड पे। अब iPhone 12 की बात करें तो उसकी जो अल्ट्रा वाइड लेंस है वो इतनी अच्छी नहीं है जितनी उसकी वाइड लेंस है, तो हो सकता है iPhone 13 में अल्ट्रा वाइड लेंस को ज्यादा इंप्रूव करे, उसके सेंसर और भी ज्यादा बेटर होंगे। अभी जो आपको 2.4 का एपर्चर मिल रहा है उसकी जगह पे हो सकता है आपको 1.8 एपर्चर मिले, एंड यही सेम प्रेडिक्शन किया मिंग ची कुओ ने भी। तो अगर ये इंप्रूवमेंट अल्ट्रा वाइड लेंस में आती है तो एक बहुत मेजर जंप होगा कंपेयर टू iPhone 12 की Camera. नेक्स्ट जो रूमर निकल के आता है वो मेरा पर्सनल फेवरेट है एंड जितने भी व्लॉगर्स है उन सबको ये बहुत ही काम आएगा। That is portrait mode आपको पिक्चर में तो मिलता है, लेकिन अब आपको iPhone 13 में Portrait Mode Video में भी मिल सकता है। अब iPhone 12 में ये एक्सपेक्टेड था कि 120 हर्ट्ज का Refresh Rate आ सकता है, लेकिन वो हुआ नहीं। एंड अब रिसेंटली एप्पल ने एक पेटेंट फाइल किया है फॉर 240 हर्ट्ज।
तो इसका मतलब क्या iphone 13 में आपको 240 हर्ट्ज देखने को मिल सकता है? तो चांसेस ये है कि वहां पे आपको एक वेरिएबल Refresh Rate का ऑप्शन मिल जाए। That is होगा ये कि जब भी आपके फोन को जरूरत नहीं है तो वो 60 हर्ट्ज पे आ जाएगा एंड जब उसको जरूरत होगा तो 120, 180 या फिर 240 पे वो ऑटोमेटिकली स्विच करता रहेगा। तो कहने का मतलब आपके फोन में जो नेटिव Refresh Rate होगा वो होगा 60 हर्ट्ज एंड जब भी आपको रिक्वायरमेंट होगा तब वो 2 टाइम्स, 3 टाइम्स या 4 टाइम्स उसको रिफ्रेश करेगा। अब ये जो पेटेंट है वो ऑलरेडी अप्रूव हो चुका है, तो क्या इसका मतलब ये है कि Apple iPhone 13 में ये टेक्नोलॉजी देगा या फिर iPhone 13 को स्किप करके वो iPhone 14 में ये वाली टेक्नोलॉजी देने वाला है? तो ये तो सिर्फ टाइम ही बताएगा। अब सेकंड जो सेट ऑफ रूमर्स है वो है फ्रॉम जॉन प्रोसर एंड इनके हिसाब से जो ऊपर जो notch है वो कंप्लीटली रिमूव नहीं होने वाला है, लेकिन वो छोटा हो जाएगा। एंड छोटा इन द सेंस वो नैरो नहीं होगा लेकिन वो शॉर्ट हो जाएगा। That is ज्यादा स्क्रीन को अब वो कवर कर पाएगा सिंस उसका notch कंपेरेटिवली शॉर्टर होगा। अगला जो रूमर फ्रॉम जॉन प्रोसर ये है कि आपको एक पोर्टलेस डिजाइन मिल सकता है, लेकिन इसके चांसेस सिर्फ 70% है। एंड जब हम पोर्टलेस की बात करें तो आपको ना उसमें लाइटनिंग पोर्ट का ऑप्शन मिलेगा, ऑफकोर्स उसमें 3.5 mm जैक तो ऑलरेडी हट ही गया था। एंड सिंस एप्पल ने ऑलरेडी मैगसेफ चार्जर निकाल दिया है तो हो सकता है आपका जो चार्जिंग है वो सिर्फ मैगसेफ के थ्रू ही हो, आपको कोई भी लाइटनिंग पोर्ट या फिर कोई भी टाइप सी पोर्ट डालने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी चार्ज करने के लिए। अगला जो प्रिडिक्शन इन्होंने किया वो ये कि अब आपको इन स्क्रीन टच आईडी मिल सकता है। तो कोरोना वायरस की वजह से फेस आईडी इतना इफेक्टिव नहीं रहा है एंड अगर आपको टच आईडी मिल जाता है तो वो आपके लिए और भी आसान हो जाएगा। इन्होंने ये भी कहा है कि वन टीबी का स्टोरेज आपको देखने को मिल सकता है iPhone 13 में। तो जो आपका बेस वेरिएंट सिक्सटी फोर जीबी था अब वो हो जाएगा वन ट्वेंटी एट एंड उसके बाद आपको मिलता है one twenty eight, two fifty six, five one two and lastly आपको जो ऑप्शन मिलेगा वो होगा वन टीबी का। लेकिन मुझे लगता है वन टीबी बहुत ज्यादा आईफोन के लिए, एक्चुअली फाइव वन टू भी ज्यादा है, टू फिफ्टी सिक्स एंड one twenty eight एक स्वीट स्पॉट है। एनीवेज फिर भी देखते हैं क्या एक्चुअली आता है, क्या वन टीबी आईफोन में आता है कि नहीं, वो तो टाइम ही बताएगा। अब जॉन प्रोसर के हिसाब से iPhone 13 मिनी आ सकता है। तो एक साइड हम देख रहे हैं कि iPhone 12 मिनी ऑलरेडी डिसकंटिन्यू हो गया एंड दूसरी साइड क्या iPhone 13 मिनी भी लॉन्च हो सकता है। तो काउंटर पॉइंट के हिसाब से iPhone 12 मिनी का जो डिमांड था वो सिर्फ 10% ऑफ टोटल स्मार्टफोन्स था। तो अगर फिर भी iPhone 13 मिनी आता है तो ये उन सब के लिए बहुत ही अच्छा होगा जो छोटे डिस्प्ले में अभी भी अपना फोन यूज करना चाहते हैं। अब कुछ और लीक्स एंड रूमर्स की बात करें तो एक न्यू ब्लैक कलर देखने को मिल सकता है iPhone 13 के सीरीज में। एंड अगर Camera की बात करें तो फ्रंट Camera में इतना मेजर डेवलपमेंट्स नहीं होंगे, ज्यादा से ज्यादा आपको स्लो मोशन सेल्फीज देखने को मिल सकते हैं, लेकिन मेजर जो डेवलपमेंट होगा वो होगा उसके बैक Camera में। तो जो लाइडर सेंसर आपको iPhone 12 के प्रो मॉडल्स में मिलता है, अब हो सकता है कि iPhone 13 के सारे मॉडल्स में आपको वो लाइडर सेंसर देखने को मिले, लेकिन अगेन बैक Camera में आपको वो सेम 3 लेंस का सेटअप ही मिलेगा, आपको क्वाड Camera का सेटअप देखने को नहीं मिलेगा। एंड वो इसलिए क्योंकि उसका जो इंटरनल्स है उसमें कहीं पे भी फोर्थ कैमरा सेट नहीं हो रही है। तो जब तक एप्पल उसके इंटरनल्स को मॉडिफाई नहीं कर देता एटलीस्ट तब तक तो आपको फोर कैमरास का ऑप्शन नहीं मिलेगा। अब ये तो हो गए जो लीक्स एंड रूमर्स चल रहे हैं। अब इनमें से ऐसे कौन से लीक्स है जो पर्सनली मेरे को लगता है कि हो सकता है कि iphone 13 में ये आ सकते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पोर्ट्रेट एंड वीडियो फॉर्मेट। तो वैसे देखा जाए तो वीडियो आप जब लेते हो तो आपका जो सब्जेक्ट है वो कॉन्स्टेंटली मूव करता है, तो अगर आपको रियल टाइम में वो ट्रू डेप्थ वाला इफेक्ट चाहिए तो बहुत ही मुश्किल है। लेकिन एट द सेम टाइम हो सकता है कि लाइडार सेंसर के मदद से या फिर कोई सॉफ्टवेयर ट्वीक करके ये पॉसिबल कर सकता है apple iphone 13 में। नेक्स्ट बात कर लेते हैं Refresh Rate की। तो ये बात सही है कि एप्पल ने 240 हर्ट्ज का Refresh Rate का पेटेंट ऑलरेडी फाइल कर दिया है एंड उनको अप्रूवल भी मिल गया है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि iphone 13 में वो सिर्फ 120 हर्ट्ज ही देगा। आगे जाके iPhone 14 में हो सकता है वो 240 हर्ट्ज का ऑप्शन देगा, लेकिन अगेन याद रखना ये एक वेरिएबल Refresh Rate हो सकता है। नेक्स्ट जो मैंने आपको कैमरा इंप्रूवमेंट के बारे में बताया that is astro photography, इसके भी हाई चांसेस है कि iphone 13 में ये आ सकता है। अब बात कर लेते हैं पोर्टलेस डिजाइन की। तो मुझे ऐसा लगता है कि iphone 13 के लिए पोर्टलेस डिजाइन बहुत ही जल्दी हो जाएगा, क्योंकि अगर पोर्टलेस आ जाता है तो कारप्ले का क्या होगा, क्योंकि फिलहाल ज्यादातर जो कार्स है उनमें आपको वायर्ड कारप्ले मिलता है। ऑफकोर्स आपको हाई एंड कार्स में वायरलेस का ऑप्शन मिल जाता है, लेकिन मेजोरिटी कार्स में वो ऑप्शन आने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। एंड अगर मैगसेफ की बात करें तो आज के तारीख में बहुत ही डाउटफुल है कि मैगसेफ के थ्रू डेटा ट्रांसफर हो, तो इसलिए हो सकता है कि iPhone 14 में आपको पोर्टलेस का ऑप्शन मिल सकता है, लेकिन एटलीस्ट iPhone 13 में तो ये बहुत ही जल्दी हो जाएगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं इन स्क्रीन टच आईडी का। तो मुझे ऐसा लगता है कि iPhone 13 में भी आपको ये टेक्नोलॉजी देखने को नहीं मिलेगा, और वो इसलिए क्योंकि रिसेंटली आईफोन में एक डेवलपमेंट किया है, that is अब वो आईफोन को अनलॉक कर सकता है using Apple Watch, and Apple यही चाहेगा कि उसके एप्पल वॉच का सेल्स बढ़ना चाहिए, एंड सिंस वो उसके एप्पल वॉच का सेल्स बढ़ाना चाहता है इसलिए चांसेस ये है कि टच आईडी को थोड़ा और भी ज्यादा डिले करे। तो हो सकता है कि iPhone 14 में आपको टच आईडी मिल सकता है या फिर आपको पावर बटन में भी टच आईडी का ऑप्शन देखने को मिल सकता है, लेकिन वो होगा iPhone 14 में। iPhone 13 में उसके चांसेस काफी कम लग रहे हैं मेरे को। इसके सिवाय मुझे ऐसा लग रहा है कि जो फॉर्म फैक्टर या जो साइजेस आपको iPhone 12 में मिली थी वही same size and form factor आपको iPhone 13 में भी मिलेगी। That is कोई मेजर डेवलपमेंट देखने को नहीं मिलेगा iPhone 13 में एज फार एज आपको अगर साइजेस की बात करें या फिर उसकी फॉर्म फैक्टर की बात करें। नॉचलेस डिजाइन की बात करें तो हो सकता है कि iPhone 13 में आपको नॉचलेस का ऑप्शन ना मिले, एंड वो इसलिए क्योंकि एक बार कैमरा को तो आप डिस्प्ले के पीछे हाइड कर सकते हो, लेकिन उसका जो ट्रू डेप्थ सिस्टम है वो इतनी आसानी से डिस्प्ले के पीछे हाइड नहीं किया जा सकता है। तो एटलीस्ट नियर फ्यूचर में तो आपको नॉचलेस वाला डिजाइन नहीं देखने को मिलेगा। हो सकता है कि आगे के कुछ मॉडल्स में आपको ये ऑप्शन मिल जाए। एंड लास्टली अगर प्राइजेस की बात करें तो मुझे ऐसा लगता है कि iPhone 12 में आपको जो प्राइजेस देखने को मिली थी वो सेम प्राइजेस आपको iPhone 13 की पूरी सीरीज में भी देखने को मिलेगी। तो ये तो हो गया iPhone 13 के लीक्स एंड रूमर्स। एक्चुअली क्या होने वाला है वो तो सिर्फ टाइम ही बताएगा। अब बात कर लेते हैं गिव अवे के इंस्ट्रक्शंस के बारे में। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैंने कोई भी टारगेट सेट नहीं किया है, ना तो मैंने व्यू का टारगेट सेट किया है एंड ना ही मैंने कोई लाइक का टारगेट सेट किया है। लेकिन इस पर्टिकुलर गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए कुछ चीजें आपको करनी होगी। नंबर वन, आपको इस वीडियो को लाइक करना है।
नंबर टू, आपको नीचे कोई भी कमेंट कर देना है। एंड नंबर थ्री, अगर इस चैनल पे आप पहली बार आए हो तो इस चैनल को आपको सब्सक्राइब कर देना है। एंड लास्ट नंबर फोर, आपको इस पर्टिकुलर वीडियो को शेयर करना है तीन लोगों के साथ। एंड शेयर करने के बाद उसका स्क्रीनशॉट मेरे को सेंड करना है मेरे इंस्टाग्राम के आईडी पे। एंड इस वीडियो के पंद्रह दिन के बाद मैं गिव अवे विनर का अनाउंसमेंट करूंगा, जो अगेन होगा मेरे इंस्टाग्राम के आईडी के ऊपर। तो मेरे को इंस्टाग्राम पे follow जरूर करें, वहां पे आपको सारे डिटेल्स देखने को मिल जाएगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो के लिए। देखते रहे ologyntech in hindi और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।